Hi everyone, welcome to our channel Mining Technical. आज के इस वीडियो में हम लोग बेसिकली बात करने वाले हैं एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो कि साइन की गई है between CMPDI, BCCL and ECL। ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग CBM से रिलेटेड है जो साइन की गई है इन तीनों के बीच। तो बेसिकली ये जो वीडियो होगा काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जामिनेशन के लिए। एज अ इंडिविजुअल अगर आप माइनिंग इंडस्ट्री से जुड़े हुए भी हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो आज के इस वीडियो में बेसिकली हम लोग बात करने वाले हैं CBM से रिलेटेड सभी बातों को। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। इंट्रोडक्शन के बाद हम लोग इसमें इसके पास्ट डेवलपमेंट, इससे पहले क्या-क्या इसमें विकास किए जा चुके हैं उनके बारे में भी जानेंगे। एंड लास्टली हम लोग जानेंगे रिसेंट डेवलपमेंट, जो अभी जो चेंजेस आए हैं या जो भी अभी डेवलपमेंट CBM के रिगार्डिंग हुए हैं उनको भी अभी इस वीडियो में जानेंगे। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले जानेंगे हम लोग what is CBM। Past development में हम लोग जानेंगे कि क्या पास्ट पॉलिसीज रही हैं गवर्नमेंट की regarding CBM। And recent development में हम लोग जानेंगे क्या रिसेंट डेवलपमेंट हुआ है CBM से रिलेटेड अभी। तो सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। तो सबसे पहले यहाँ पे सवाल ये आता है कि what is CBM। तो यहाँ पर CBM का मतलब होता है Coal Bed Methane. ये एक natural gas का फॉर्म है जो कि कोल सिम से रिकवर किया जाता है। अगर बात करी जाए इसके कंपोजिशन की तो इसका कंपोजिशन लोकेशन के हिसाब से वैरी करता है। जनरली इसमें मीथेन ज़्यादा होता है और small amount of ethane, carbon dioxide और वाटर भी इंक्लूड रहता है। और अगर आप इसकी बात की जाए यूजेस की तो इसके मल्टीपल यूजेस हैं। इसका उपयोग पावर जनरेशन के लिए किया जा सकता है, इसका उपयोग उत्पाद के मैन्युफैक्चरिंग के लिए किया जा सकता है जैसे कि फर्टिलाइजर्स, प्लास्टिक्स, ईटीसी। एंड इसका उपयोग ट्रांसपोर्टेशन में भी किया जा सकता है। कंप्रेस natural gas का इस्तेमाल किया जा सकता है इसको बनाने के लिए और इसको ऑटो फ्यूल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। ये देख सकते हैं एक Coal Bed Methane का सेटअप है और ये एक डायग्राम है, बेसिक सा डायग्राम है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक Coal Bed Methane के लिए होल ड्रिल की जाती है जो कोल सिम को टच करती है। Then यहाँ पे होल ड्रिल करने के बाद जो पानी है उसको पंप आउट किया जाता है जिससे नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है उस होल में और जो गैस है वो ऊपर खींच ली जाती है गैस पाइपलाइन के द्वारा। तो इस तरह से ये Coal Bed Methane काम करता है। अभी हम लोग बात करते हैं पास्ट डेवलपमेंट्स की। पास्ट डेवलपमेंट में हम लोग को चार जो इम्पोर्टेंट साल हैं वो पढ़ने हैं, वो जानने हैं रिगार्डिंग CBM। सबसे फर्स्ट जो इम्पोर्टेंट ईयर है वो है 1997। इस ईयर में क्या हुआ था कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने पहली बार CBM के लिए कुछ पॉलिसीज़ का फॉर्मुलेशन किया था, ईजाद किया था, बनाया था। तो ये जो पॉलिसीज़ थी, ठीक है, काफ़ी हद तक ये कहती थी कि Coal Bed Methane के एक्सट्रैक्शन के लिए आपको मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और Ministry of Oil and Natural Gas से आपको परमिशन लेना पड़ेगा।
तो उसके बाद जो इंपॉर्टेंट ईयर है रिगार्डिंग CBM is 2004। 2004 में CBM के लिए कोल इंडिया लिमिटेड ने UNDP global environment fund receive किया था। UNDP stand for United Nation Development Programme. और सेंटर से भी काफ़ी फंडिंग रिसीव हुई थी कोल इंडिया लिमिटेड को एक प्रोजेक्ट सेटअप करने के लिए, एक पायलट प्रोजेक्ट सेटअप करने के लिए रिगार्डिंग CBM इन मुनिडी। इस प्रोजेक्ट में तीन वेल्स को खोदा गया था जिससे CBM निकाल कर 500 किलोवाट प्रोड्यूस की जाती थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ईयर है 2015। 2015 में कोल इंडिया लिमिटेड का जो CBM के जो प्रोजेक्ट है वो होल्ड में हो गए हैं, क्योंकि उस समय की जो गवर्नमेंट है उन्होंने ऐसा नियम बना दिया था कि कोई भी कोल इंडिया लिमिटेड के जो सब्सिडियरी है उसके लिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले लाइसेंस लें under the ministry of petroleum. ठीक है, तो ये हुआ 2015 का इम्पोर्टेंस। नेक्स्ट है 2018 का इम्पोर्टेंस। इस साल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जितने भी सेपरेट लाइसेंस की ज़रूरत होती थी CBM का एक्सट्रैक्शन करने के लिए, उसमें छूट दे दी कोल इंडिया लिमिटेड को। सेपरेट लाइसेंस लेना from a ministry of petroleum and natural gas जरूरी नहीं रहा। तो ये हुआ पास्ट डेवलपमेंट के बारे में। अभी बात करते हैं रिसेंट डेवलपमेंट के बारे में। तो हाल ही में जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि CMPDI, BCCL और ECL ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है रिगार्डिंग CBM। इस मेमोरेंडम में जो CMPDI है वो भारत कोकिंग कोल और ईस्टर्न कोकिंग कोल लिमिटेड से CBM प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए MoU साइन किया गया है। इसमें यहाँ पे ये बताया गया है कि जो CMPDI होगी वो इस प्रपोज्ड प्लान के लिए प्रिंसिपल इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी का काम करेगी। बता दें कि जो प्लान होगा ये करीब करीब तीन हज़ार करोड़ का प्रपोज्ड प्लान है। एंड अगर बात करी जाए इसके प्लान की तो ये दो जगह पे फैलने वाला है, दो जगह पे ये काम करने वाला है। फर्स्ट जो प्रोजेक्ट होगा वो BCCL में होगा एट Jharia coalfields in Jharkhand. ये जो ब्लॉक होंगे CBM के, यहाँ पे बताया गया है कि 25 बिलियन क्यूबिक मीटर एक्सपेक्टेड है यहाँ पे Coal Bed Methane. और यहाँ पे ये बताया गया है कि 2-3 साल में यहाँ पर जो ये प्रोजेक्ट है रिगार्डिंग CBM वो इनिशिएट कर लिया जाएगा। इसमें BCCL के CMD श्री पीएम प्रसाद ने भी कहा है कि ग्लोबल टेंडर जो है वो उसको क्रिएट किया जाएगा फॉर थर्टी इयर्स और इसकी जो टेंडरिंग प्रोसेस है उसको 2-3 महीने में कंप्लीट कर लिया जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा है कि CBM का एक्सट्रैक्शन 2024-25 तक एक्सट्रैक्शन होने की पूरी पूरी उम्मीद होती है। नेक्स्ट बात करते हैं ECL में। ECL में सेकेंड प्रोजेक्ट ऑफ जो CBM है उसको चालू होना है at Raniganj in West Bengal by Eastern Coalfield Limited. यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस ब्लॉक में करीब करीब तीन billion cubic metre CBM trapped है कोल सीम में। तो ये हुआ आज का video on CBM। I hope आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें हमेशा की तरह। टिल then as always, जय हिंद, जय भारत।